कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने क वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे, क, ख, ग, घ और अंग। उसके बाद में हमने च वर्ग सीखा। च वर्ग के भी पांचों व्यंजन सीखे, च, छ, ज, झ, य। उसके बाद में हमने कौन सा वर्ग सीखा? सही बताया, ट वर्ग। ट वर्ग के भी पांचों व्यंजन सीखे, ट, ठ, ड, ढ, अण। अण के बाद में क्या आता है? व्यंजन त। हमने त वर्ग सीखा और त वर्ग का अभी हम लास्ट जो व्यंजन है वो हम सीखने जा रहे हैं। सो लास्ट व्यंजन जो त वर्ग का है, जो कि व्यंजन न है, वो सीखने के पहले हम व्यंजन त, थ, द और ध का पुनरावर्तन करते हैं, जो कि त वर्ग के आगे के चारों व्यंजन है। बच्चों, आपको ये देखना है और देख के दोहराना है। त से तबला, त से तरबूज, त व्यंजन त, त के बाद में आता है व्यंजन थ, थ से थर्मोमीटर और थ से थर्मस। त, थ, थ के बाद में आता है व्यंजन द, द से दरी और द से दरवाजा। त, थ, द और द के बाद में क्या आता है? सही बताया, व्यंजन ध। ध से धनुष, ध से धन, धन मतलब मनी। त, थ, द, ध और जो लास्ट व्यंजन है त वर्ग का वो है व्यंजन न। व्यंजन न, न से नथ होता है जो नाक में पहनते हैं, ये है नथ, न से नथ। और ये क्या है जिसमें से पानी आ रहा है? ये है नल। न से नथ और न से नल। न से नथ होती है, न से नल होता है, न से नयन होते हैं, न से नाक होता है, न से नदी होती है, न से नाना, न से नानी, न से नमक और न से नगर भी होता है, न से नमस्ते होता है और न से नमस्कार भी होता है। और न से एक गाना है, नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चोर ले गए। ये गाना कौन से व्यंजन से शुरू होता है? व्यंजन न। अभी व्यंजन न की कहानी सुनना चाहोगे? चलो सुनते हैं कहानी।
एक दिन नकुल को नाना नानी के घर जाना था। वो सुबह जल्दी उठ गया और नहाने लगा। नल चालू करके नकुल ने अपने नयन साफ किए, फिर नमक से अपने दांत साफ किए और वो तैयार हो गया। जब नकुल जा रहा था, उसने देखा नभ नीला नीला है। नाना नानी नदी के दूसरे किनारे रहते थे। नकुल नदी के पास पहुंचा। उसने नाविक को नमस्ते किया और दोनों नाव में बैठ के जाने लगे। नकुल नभ देख रहा था। उसने देखा नभ नीला नीला है। नाना नानी के पास पहुंच के नकुल ने उनको नमस्कार किया। कैसी लगी कहानी? अच्छी लगी ना? चलो अभी Vyanjan न से शुरू होने वाले शब्दों का पुनरावर्तन करते हैं। न से नमक, न से नकुल, न से नाक, न से नमस्कार और नमस्ते, न से नल, न से नाना जी, न से नाविक, न से नहाना, न से नाव, न से नौ, न से नानी जी, न से नयन, न से नदी, न से नभ और न से नीला। Vyanjan न लिखने के लिए पहले हमें अपनी my skill book लेनी पड़ेगी। जैसे कि आपको मालूम है, we have to open the next page और पेज नंबर 5959 पे हम Vyanjan न लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। लेफ्ट साइड कॉर्नर में पहले हम लोग आज का डेट लिखेंगे। डेट है one eight eighteen dot eight dot twenty. चलो अभी देखते हैं Vyanjan न लिखते कैसे हैं। जैसे कि आपको मालूम है, पहले हमको ट्रेसिंग प्रैक्टिस करनी है, फिर हम अपने आप Vyanjan न लिखेंगे। Vyanjan न लिखने के लिए पहला स्टेप है, पहली, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में ही हम Hindi लिखते हैं। सो, हमको दूसरी लाइन पे पहले तो स्लीपिंग लाइन बनानी है, दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन, फिर वहाँ से टर्न होके छोटा सा गोला बनाना है जो लाइन को टच करे। ये जो छोटा गोला बना रहे हो वो तीसरी लाइन को टच नहीं करेगा। और एक बार देखेंगे, पहले तो हम दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, सीधा लाइन, स्लीपिंग लाइन, सीधा स्लीपिंग लाइन बना के टर्न होके छोटा सा गोला बनाएंगे और उसको स्लीपिंग लाइन को टच करेंगे। फिर हमको ये छोड़ देना है। फिर ये जो हमने लाइन बनाई है उसको छूती हुई पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन बनाना है। ये हो गया आपका न से नल। और एक बार देखेंगे, दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन बना के टर्न होके छोटा सा गोला बनाना है जो दूसरी लाइन को टच करेगा। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है और हिंदी में हमको ऊपर स्लीपिंग लाइन जो कि पहली लाइन पे बनानी होती है वो बनाना नहीं भूलना है। ये हो गया आपका न से नल, न से नयन, न से नाव, न से नदी। ऐसे हमको बोल के लिखना है। ये लाइन में आप ट्रेसिंग प्रैक्टिस करोगे, फिर दूसरी लाइन में भी ट्रेसिंग प्रैक्टिस करोगे। अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद में अपने आप लिखोगे। कैसे लिखोगे? आपको ये बोल के लिखना है। Sleeping line on the second line, दूसरी लाइन पे सीधा स्लीपिंग लाइन बनाओगे और उसके नीचे छोटा सा गोला जो तीसरी लाइन को टच नहीं करेगा, बट वो गोला जब भी कंप्लीट होता है तो वो दूसरी लाइन को टच करेगा। फिर पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका न से नानी। वापस लिखेंगे, दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन, टर्न होके छोटा सा गोला, फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन। पर यहाँ ध्यान रखना है कि जब भी आप सीधा लाइन बनाओ वो ये स्लीपिंग लाइन को टच करे और पहली लाइन पे छोटा सा स्लीपिंग लाइन। न से नाना, न से नानी। व्यंजन न ये त वर्ग का पांचवा व्यंजन है। त थ द ध न। सो जब भी हमारे पांचों व्यंजन खत्म हो जाते हैं तो हम वो पूरी लाइन साथ में वापस लिखते हैं। तो हम यही बुक में पेज टर्न करके page number six one sixty one पे आज का डेट लिखेंगे और ये पांचों व्यंजन साथ में लिखेंगे। अभी आपको ये त पहले, फिर थ पहले, फिर द, फिर ध, फिर न वैसे नहीं लिखना है। आपको ये पांचों व्यंजन एक साथ में एक लाइन में लिखना है। जैसे कि पहले त, फिर थ, द, ध, न। ये खत्म होने के बाद में फिर यहाँ से शुरू करके त, थ, द, ध, न। जब भी आप ऐसे बोल के लिखोगे तो आपको सारे व्यंजन लाइन में याद भी रह जाएंगे और आपकी राइटिंग प्रैक्टिस भी अच्छे से हो जाएगी।
मुझे आशा है आपको Vyanjan न, उससे शुरू होने वाले शब्द और उनका मतलब और Vyanjan न कैसे लिखते हैं और त वर्ग के पांचों व्यंजन साथ में कैसे लिखते हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।